छात्रों नमस्कार। एनसीईआरटी गणित कक्षा दसवीं में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली 8.1 का प्रश्न क्रमांक 10 हल करेंगे। तो आइए सबसे पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। इसमें दिया गया है त्रिभुज पी क्यू आर में कोण क्यू समकोण है, जबकि पी आर प्लस क्यू आर बराबर 25 सेंटीमीटर और पी क्यू बराबर 5 सेंटीमीटर है, तो साइन पी, कॉस पी और टेन पी के मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें एक त्रिभुज पी क्यू आर दिया गया है, तो हम मान लेते हैं कि ये त्रिभुज पी क्यू आर है, लेकिन इसमें हमें नाम ध्यान से देना है। क्वेश्चन में लिखा है कि कोण क्यू समकोण है, तो क्यू आपको यहाँ पर ही देना पड़ेगा क्योंकि यहीं पर समकोण बना हुआ है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे लिख दिया क्यू जो है वो समकोण है। इसके बाद हम पी और क्यू कहीं भी दे सकते हैं, तो हमने यहाँ पे दे दिया पी और यहाँ पे नाम दे दिया, सॉरी पी और आर कहीं पर भी दे सकते हैं, तो यहाँ पर हमने नाम दे दिया आर। बस आपको ध्यान रखना है कि जो क्यू है वो यहाँ पर बनेगा, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा है कोण क्यू समकोण है, तो देखिए यहाँ पे कोण क्यू समकोण है, बाकी पी और आर कहीं भी दे सकते हैं। इसके बाद पी क्यू दी गई है 5 सेंटीमीटर, ये देखिए पी क्यू जो दी गई है वो है 5 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हम 5 सेंटीमीटर लिख लेते हैं इस तरीके से। और पी आर और क्यू आर 25 है, तो पी आर ये देखिए पी से लेके आर तक और क्यू आर दोनों का योग जो है वो 25 दिया गया है, लेकिन यहाँ पर हमें ना तो क्यू आर पता है ना पी आर पता है, लेकिन दोनों का योग पता है वो है 25। तो ऐसी स्थिति में हम क्यू आर मान लेते हैं एक्स सेंटीमीटर और पी आर मान लेते हैं बाई सेंटीमीटर, इस तरीके से। तो ये आपको मान लेना है। अब इसके बाद क्वेश्चन के अनुसार हम कुछ लिख लेते हैं, जैसे दिया है या चित्रानुसार त्रिभुज पी क्यू आर प्रदर्शित है जिसमें कोण क्यू समकोण है। सबसे पहले हमने ये लिख लिया। इसके बाद हमने माना क्यू आर बराबर एक्स सेंटीमीटर और पी आर बराबर बाईस सेंटीमीटर, माना क्यू आर बराबर एक्स सेंटीमीटर और पी आर बराबर बाईस सेंटीमीटर तथा पी क्यू बराबर पाँच सेंटीमीटर ये दिया गया है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे तथा पी क्यू बराबर पाँच सेंटीमीटर, ब्रैकेट में लिख देना है दिया है।
ये इतना हमने लिख लिया। इसके बाद साथ में हमें दिया गया है P R plus Q R बराबर पच्चीस, तो हम इसी को यहाँ पर लिख लेते हैं। चूँकि P R plus Q R बराबर पच्चीस हमें दिया गया है, लेकिन पी आर का मान कितना है, ये देखिए पी आर है बाई, तो यहाँ पे हम लिखेंगे बाई प्लस क्यू आर है एक्स, यहाँ पे लिख देते हैं एक्स बराबर पच्चीस, ए लिख दिया पच्चीस। अब चूंकि हमें यहाँ से बाई का मान निकालना है, तो बाई का मान इसलिए निकालना है ताकि पूरा समीकरण x में बने, तो ये हम बाई को लिख सकते हैं पच्चीस माइनस एक्स, इस तरीके से बाई बराबर पच्चीस माइनस एक्स। तो इस बाई की जगह पर हम लिख सकते हैं पच्चीस माइनस एक्स इस तरीके से। तो ये देखिए बाई की जगह पर हमने लिखा पच्चीस माइनस एक्स। इतना आने के बाद इसको हम समीकरण एक बना देंगे और अब हम समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लगा देंगे, जिससे x का मान आ जाएगा। आप देख रहे हैं y की जगह पर हमने x में कन्वर्ट कर लिया, y को हम 25 माइनस एक्स लिख सकते हैं, ये भी x में है और ये संख्या है। तो जब ये करोगे आप तो x का मान आ जाएगा। तो समकोण त्रिभुज PQR में पाइथागोरस प्रमेय से, और ये पाइथागोरस प्रमेय होता है कर्ण का वर्ग, और कर्ण कितना है 25 माइनस एक्स, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 25 माइनस एक्स का वर्ग, या फिर आप लिख सकते हो बाई वर्ग, तो बाई का मान 25 माइनस एक्स है तो वो वही आ जाएगा। लंब का वर्ग यानी 5 का वर्ग प्लस आधार यानी एक्स, लंब आधार कोई भी ले सकते हैं, इसको लंब का वर्ग इसको लिख सकते हैं कुछ भी, तो दोनों का वर्ग और योग ही होना है। तो यहाँ पर हम इस तरीके से इसको लिख देंगे। अब 25 माइनस एक्स का वर्ग, इसको हम a minus B का होल स्क्वायर कह सकते हैं। तो इसकी सर्वसमिका होती है a वर्ग यानी 25 का वर्ग, तो ये आएगा 625, b वर्ग यानी x का वर्ग, तो प्लस b वर्ग यानी x का वर्ग, माइनस टू ए बी यानी कि टू ए बी यानी दो गुणित पच्चीस यानी पचास एक्स आ जाएगा, और बराबर पचम पच्चीस और प्लस आ जाएगा एक्स वर्ग। एक्स वर्ग और एक्स वर्ग कैंसिल, माइनस का पचास एक्स का पक्षांतर इस तरफ कर देंगे और प्लस के पच्चीस का पक्षांतर इस तरफ कर लेंगे। तो 625 माइनस का 25 प्लस का 25 इस तरफ आएगा तो माइनस का 25 बराबर माइनस पचास इस तरफ आएगा तो प्लस पचास एक्स हो जाएगा। 625 में से 25 घटा देंगे तो आपको मिलेगा केवल 600 बराबर पचास एक्स। तो एक्स का मान ज्ञात करना है, इसलिए गुणा वाली संख्या को बटे में पहुंचा देते हैं, यानी 600 बटे पचास बराबर एक्स। जीरो से जीरो कट जाएगा और बारह पंचे साठ होता है, इसलिए x का मान आएगा बारह। X का मान हम समीकरण एक में रख देंगे। यहाँ पे देखिए ये है समीकरण एक, यहाँ पे यदि x का मान रखेंगे तो y का मान हमें मिल जाएगा। तो हम लिखते हैं x का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर। चलिए समीकरण एक देख लेते हैं क्या था, y बराबर पच्चीस माइनस एक्स। तो हम यहाँ पे लिखेंगे y बराबर पच्चीस माइनस एक्स, तो y बराबर पच्चीस माइनस एक्स की जगह पर रख देंगे बारह, तो पच्चीस में से बारह चले जाएंगे तो आपको मिलेगा तेरह। तो ये y का मान कितना आया तेरह और x का मान कितना आया बारह, इस तरीके से। तो अब हम इस चित्र में यहाँ पर x की जगह पर लिख सकते हैं असल में बारह और y की जगह पर लिख सकते हैं तेरह, ये देखिए, और ये पाँच तो था ही। तो ये हमने, तो हमें साइन पी और कॉस पी और टेन पी का मान निकालना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम निकाल लेते हैं साइन पी। तो यहाँ पे थीटा की तरह पी काम करेगा, तो ये देखिए ये है थीटा, यहाँ पे पी काम करेगा। तो साइन का फॉर्मूला होता है लंब बटे कर्ण, लेकिन थीटा ये है तो इस हिसाब से ये लंब हो जाएगा बारह और कर्ण हो जाएगा तेरह, क्योंकि साइन का फॉर्मूला होता है लंब बटे कर्ण। तो ऐसी स्थिति में थीटा ये है तो लंब ये हो जाएगा बारह और कर्ण हो जाएगा तेरह, तो बारह बटे तेरह। इसके बाद हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कॉस पी और टेन पी भी ज्ञात करिए। चलिए कॉस पी और टेन पी भी निकाल लेते हैं। साइन पी तो हमने निकाल ही लिया है, कॉस पी देख लेते हैं कितना है। कॉस पी, यहाँ पे पी जो है थीटा की तरह काम करेगा, तो लंब ये है तो आधार बनेगा ये, कर्ण तो समकोण के सामने की भुजा ही होती है। तो लेकिन कॉस का फॉर्मूला होता है आधार बटे कर्ण, आप देख रहे हैं आधार बटे कर्ण। तो ये देखिए ये है आधार, क्योंकि ये थीटा है तो ये हो जाएगा लंब, तो ये है आधार बटे कर्ण, ये है तेरह, पाँच बटे तेरह। इसके बाद हम निकालेंगे टेन पी। टेन होता है लंब बटे आधार, ये लंब है और ये आधार है, यानी बारह बटे पाँच, क्योंकि थीटा ये है तो लंब ये हो जाएगा और आधार ये हो जाएगा, तो बारह बटे पाँच। इस इस प्रकार हम साइन पी, कॉस पी और टेन पी निकाल लेते हैं। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thank you.